भाई 2022 में एक टेक YouTube Channel kaise grow kare, ये सवाल बहुत पूछा जाता है, क्योंकि टेक चैनल में कमाई जो है ना वो काफी कमाल की होती है, लेकिन भाई कंपटीशन भी बहुत ज्यादा है और लोगों को ये लगता है कि बहुत सारे टेक चैनल खुल गए हैं यूट्यूब पे तो हमारा चैनल कैसे ग्रो होगा। लेकिन आज ये कंफ्यूजन आपका मैं क्लियर कर दूंगा और आपको कुछ ऐसी अमेजिंग टिप्स देने वाला हूं, अगर आप अपने टेक चैनल के अंदर इनको फॉलो करेंगे तो आपका टेक चैनल 2022 के अंदर जरूर से जरूर ग्रो हो जाएगा। तो वीडियो को कंप्लीट देखेगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसे हेल्पफुल कंटेंट मैं यहाँ पे लेके आता रहता हूं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं योगी योगेंद्र, आप देख रहे हैं technical yogi, no drama no clickbait only tech. तो दोस्तों अगर आपको टेक चैनल को ग्रो करना है 2022 के अंदर, तो मैं यहाँ पे जितने भी यूट्यूबर से मिलता हूं जो कि टेक यूट्यूबर है, जिन्होंने अभी-अभी अपने चैनल बनाए लेकिन उनके ग्रो नहीं हो रहे, उनके दिमाग में एक बहुत बड़ी भ्रांति है। और भ्रांति ये है कि भाई टेक चैनल में तो बहुत ज्यादा कंपटीशन है, बहुत ज्यादा संख्या में टेक चैनल यूट्यूब पे है, तो हमारा ग्रो नहीं हो सकता, हम लोगों से आगे नहीं निकल सकते। तो सबसे पहले तो इस कंफ्यूजन को ही क्लियर कर देता हूं। एक टाइम था जब सबसे ज्यादा जो टेक कैटेगरी है उसमें व्यूज आते थे टेक्निकल गुरुजी को, यानी गौरव चौधरी जी को। लेकिन अभी देखो जमाना चेंज हुआ ना, पहले ऐसा लगता था कि यार सबसे ज्यादा व्यूज तो टेक्निकल गुरुजी को ही आएंगे, इससे ज्यादा तो कोई किसी को आएंगे नहीं, लेकिन चेंज हो जाती है चीजें और अब टेक्निकल गुरुजी से ज्यादा व्यूज बहुत सारे टेक चैनल्स को आने लगे हैं। अब बात यह आती है कि उन्होंने क्या स्पेशल किया भाई जो उनके चैनल ग्रो हो गए और टेक्निकल गुरुजी के जो चैनल है उस पर व्यूज कम आने लगे। तो वही चीजें सारी मैं आपको बताऊंगा और वही चीजें आपको अपने चैनल में डालनी है। अब यहाँ पे टेक चैनल की बात कर लेते हैं। मैं यहाँ पे संडे को बहुत सारे चैनल रिव्यू करता हूं, ज्यादातर उनमें टेक चैनल होते हैं, वो ग्रो क्यों नहीं हो पाते। सबसे पहला जो पॉइंट है जो आपको समझना पड़ेगा कि टेक चैनल का एक्चुअल में मतलब क्या है। टेक में बहुत सारी कैटेगरी है। आप कंप्यूटर के बारे में, लैपटॉप के बारे में बात करेंगे, आप गैजेट्स के बारे में बात करेंगे, आप मोबाइल के बारे में बात करेंगे, आप ऐप रिव्यू के बारे में बात करेंगे, आप ट्यूटोरियल्स बताएंगे, ये सारी चीजें अलग-अलग है। लेकिन गलती ये होती है कि जब भी कोई नया यूट्यूबर आता है, टेक चैनल बनाता है, सब कुछ एक ही चैनल में भर देता है। देख रहा हूं मैं, एक वीडियो पे मोबाइल अनबॉक्स कर रहा है, एक में कोई छोटा मोटा गैजेट अनबॉक्स कर रहा है, एक में कुछ ऐप रिव्यू कर रहा है, एक में वो ट्यूटोरियल बता रहा है, बीच बीच में मोटिवेशनल भी डाल रहा है, बीच बीच में व्लॉगिंग भी डाल दी उसमें, कुछ भी। तो ये चीज नहीं चलेगी। अगर आपको टेक चैनल बनाना है तो सबसे पहले आपको अपना एक निच है वो फाइंड करना पड़ेगा कि मुझे ऐप का रिव्यू करना है, मुझे ट्यूटोरियल करना है, मुझे कंप्यूटर पे ही बनाना है, मुझे गैजेट अनबॉक्स करना है या मोबाइल अनबॉक्स करना है या मोबाइल के रिव्यू करना है। तो आपको सबसे पहले अपना निच एक फाइंड करना पड़ेगा, उसी पर ही वीडियो बनाना है।
अब इसमें क्या होगा, जब आप एक ही निच पे बार बार वीडियो बनाएंगे तो आपको टेक चैनल ग्रो करने में थोड़ा टाइम जरूर लगेगा, क्योंकि यूट्यूब पे रातों रात करोड़पति नहीं बना जाता। लेकिन हाँ, एक टाइम लगेगा, लेकिन थोड़े दिनों के बाद जब वो ग्रो होने लगेगा ना तो बहुत ज्यादा कई गुणक में उसका ग्रोथ होगा। तो ये चीज हमेशा ध्यान रखें कि अपना जो नीचे वो अच्छे से सेलेक्ट करें। दूसरी जो बात है वो ये है कि अब क्या होता है कि जब भी कोई टेक चैनल बनाता है, यूट्यूब पे नया नया बंदा आता है कि मुझे टेक चैनल बनाना है, तो वो क्या करता है, यूट्यूब पे ही देखता है कि भाई कौन सी टेक वीडियो है जिन पे बहुत ज्यादा व्यूज है। जैसे मान लीजिए कोई वीडियो है कि WhatsApp में, जैसे WhatsApp में भाई गर्लफ्रेंड का WhatsApp के मैसेज कैसे पढ़े या फिर किसी की बातें कैसे सुने, कोई भी कोई भी मतलब किसी भी तरह का एक टेक वीडियो है जो 2015 में किसी क्रिएटर ने डाला था, उसमें मान लो 10 मिलियन व्यूज है, 4 मिलियन व्यूज है, 5 मिलियन व्यूज है, तो क्रिएटर को क्या लगता है उसी व्यूज को, उसी वीडियो को देख के सेम वीडियो अपने चैनल पे डाल देता है। भाई आपको ऐसा नहीं करना है, क्योंकि देखिए जो ऐप रिव्यू था या जो भी ट्रिक थी वो पुरानी हो गई। 2015 में उसने वो ट्रिक बताई थी, उस टाइम वो काफी वायरल हुई थी, तो उस पर 5-7 मिलियन व्यूज आ गए। अभी वो ट्रिक ही पुरानी हो गई। अब आपने अगर उसी ट्रिक पे वीडियो बनाया तो आपका क्यों चलेगा? तो सबसे बड़ी बात है कि जितने भी पुराने वीडियोस जिन ट्रिक्स के लिए ऑलरेडी वायरल हो चुके हैं उन वीडियो का कॉपी नहीं करना है। अगर आपको ट्रिक बतानी भी है, कोई टिप्स बतानी है, किसी ऐप का रिव्यू भी करना है, तो आपको नई नई ट्रिक्स बतानी पड़ेगी, टेक्नोलॉजी में नई नई टिप्स बतानी पड़ेगी। ये आप हमेशा ध्यान रखें। जितने भी अभी नए चैनल में रिव्यू कर रहा हूं मैं यही चीज देख रहा हूं कि उन्होंने वही चीज बता रखी है जो पुरानी पहले से चली आ रही है कि भाई कंप्यूटर में विंडो कैसे डाले, अरे बहुत पहले से डाल दी लोगों ने। ऐसा नहीं, बिल्कुल नई चीज आपको नई टेक्नोलॉजी की चीजें बतानी पड़ेगी। पुरानी एक मतलब है ना ट्रेंड होता है चीजों का कि 2015 में कोई ट्रेंड चलता था, अभी वो नहीं चलता, लेकिन उस टाइम वो वीडियो बहुत वायरल हुआ था। अब यहाँ पे अगले टॉपिक की बात करते हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है, और वो ये है कि भाई अगर आप एक टेक चैनल बनाते हैं तो आपको टेक्नोलॉजी में अपडेट रहना पड़ेगा। अगर आप अपडेट रहेंगे जब ये दूसरा वाला पॉइंट क्लियर कर पाएंगे, जब भी आप नई नई चीजें बता पाएंगे। और आपको क्लियर करना पड़ेगा कि आप अपने चैनल पे टेक न्यूज डालेंगे या फिर टेक रिव्यू डालेंगे। अगर आप टेक न्यूज डालेंगे तो आपको डेली रहना पड़ेगा कंसिस्टेंट। अगर आप टेक रिव्यू डालते हैं तो आप वीक में 3 भी कर सकते हैं वीडियो को, 2 भी कर सकते हैं और वीक में डेली भी कर सकते हैं, वो आपकी इच्छा है। लेकिन आपको अपडेट रहना पड़ेगा टेक्नोलॉजी से। अगर आप अपडेट नहीं है तो आप टेक चैनल नहीं चला सकते। अब जो मैं टिप बताने वाला हूं ये बहुत ही अलग तरह का टिप है। एक्चुअल में क्या है कि आपको प्रोफेशनल नहीं होना है वीडियो में। मैंने देखा है कि जब भी कोई सोचता है कि यार मेरे को टेक चैनल बनाना है काफी अच्छी क्वालिटी में, अब क्वालिटी से मतलब पता है उनका क्या हो जाता है, वो बहुत ज्यादा प्रोफेशनल बनने की कोशिश करते हैं। मतलब ऐसा प्रोफेशनल बनते हैं, ऐसा लगता है कि ये बंदा कोई आईएएस का इंटरव्यू दे रहा है। नहीं भाई नहीं, आपको टेक्नोलॉजी के साथ ऐसा नहीं करना है, क्योंकि टेक्नोलॉजी के साथ अगर आप ऐसा करोगे ना तो कंटेंट बोरिंग हो जाएगा और लोग आपको जो है एंगेजमेंट देंगे नहीं आपकी वीडियो में। आपको रियल रहना है, जैसे आप रियल है, बल्कि हो सके तो टेक के साथ साथ थोड़ा ह्यूमर मिक्स करें। जैसे कि टेक बर्नर भाई साहब श्लोक जी हैं, वो ह्यूमर मिक्स करते हैं, तो हो सके तो आप टेक्नोलॉजी के साथ थोड़ा ह्यूमर मिक्स करें। अदरवाइज सबसे अच्छा तरीका है कि आप बनने की कोशिश मत करें प्रोफेशनल, आप जैसे हैं रियल रहें। अगर आप रियल रहेंगे तो लोगों से अच्छे से कनेक्ट कर पाएंगे और आपका जो टेक्नोलॉजी का कॉन्टेंट है वो बोरिंग नहीं होगा। बोरिंग नहीं होगा तो भाई एंगेजमेंट आपको ज्यादा मिलेगा और वीडियो आपकी बूस्ट होगी। अब अगला जो टिप है वो ये है कि आपको कंसिस्टेंट रहना पड़ेगा। अगर आप, जैसे मैंने बताया, टेक न्यूज डालते हो तो आपको डेली डालना पड़ेगा, नई नई टेक्नोलॉजी के बारे में आपको बताना पड़ेगा। यानी कुल मिला के आपकी जो चैनल की कंसिस्टेंसी है आपके हिसाब से वो रहनी चाहिए और क्वालिटी कंटेंट होना चाहिए। अब ये क्वालिटी कंटेंट का मसला क्या है वो समझ लीजिए। देखिए इसमें सिंपल सी बात है, अगर आप गैजेट रिव्यू करते हैं, गैजेट्स के बारे में बता रहे हैं, किसी मोबाइल को रिव्यू कर रहे हैं, तो आपके वीडियो में कुछ बी रोल शॉर्ट्स होने चाहिए, जिसको हम सिनेमैटिक शॉर्ट्स बोलते हैं, वो जरूर होने चाहिए, दो तीन तो होने चाहिए प्रोडक्ट के बारे में। इसके अलावा अगर किसी प्रोडक्ट के बारे में आप बात कर रहे हैं तो उस प्रोडक्ट को आप ज्यादा हाईलाइट करें वीडियो में, क्योंकि जो मतलब आपको वीडियो देखना है उसको भी उस प्रोडक्ट के बारे में जानकारी चाहिए, तो आप ज्यादा हाईलाइट करेंगे तो उसको भी पसंद आएगा। दूसरा, अगर कोई ब्रांड आपको देख रहा होगा और उसको अपने जो प्रोडक्ट है उसको आपके चैनल पे रिव्यू करवाना है तो उसको भी ये लगेगा कि हाँ यार ये लोग प्रोडक्ट को ज्यादा हाईलाइट करते हैं, तो स्पॉन्सरशिप भी मिलेगी। यानी दोनों चीजें हैं, यूजर भी खुश है और ब्रांड भी खुश है। तो आप प्रोडक्ट को ज्यादा हाईलाइट करें, बीरोल शॉट जरूर डालें और वीडियो की क्वालिटी थोड़ी अच्छी रखें। और टेक वीडियो में सबसे ज्यादा जो इंपॉर्टेंट है वो आपका ऑडियो, ऑडियो बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। क्वालिटी कंटेंट होगा तभी कंपनी आएगी आपके पास और तभी आपके पास यूजर आएगा। यहाँ पे अगला टिप ये है कि आप जब भी किसी गैजेट के बारे में रिव्यू कर रहे हैं, कोई ट्यूटोरियल बता रहे हैं, किसी वेबसाइट का रिव्यू कर रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, आपका जो कंटेंट है वो वेल रिसर्च होना चाहिए। ऐसा नहीं है, अब अभी पता क्या हो रहा है, YouTube पे जितने भी अनबॉक्स वगैरह हो रहे हैं या रिव्यू वगैरह हो रहे हैं, वो जो बॉक्स होता है ना उस पे जो स्पेसिफिकेशंस लिखी होती है बस उनको पढ़ के बता देते हैं ज्यादातर यूट्यूबर। लेकिन कुछ यूट्यूबर काफी अच्छा कर रहे हैं, उनका कंटेंट वेल रिसर्च होता है और एक जेन्युइन कंटेंट सा नजर आता है, तो वो ज्यादा देखा जाता है। तो आपको भी अगर टेक चैनल में आगे बढ़ना है तो आपको रिसर्च करना होगा, आपको हर चीज के फीचर्स पता होने चाहिए, काफी ज्यादा नॉलेज होनी चाहिए आपको, आपका इंटरेस्ट होना चाहिए, तभी आप उसको अच्छे से एक्सप्लेन कर पाओगे। क्योंकि यूजर जो आपकी वीडियो पे आया है वो नॉलेज लेने आया है, तो आप उसको अच्छे से बताइए, नहीं कि आप स्पेसिफिकेशन पढ़ के ही बता दें। अगर आप ऐसा करेंगे तो फिर आपके टेक चैनल नहीं चलेंगे। तो वेल रिसर्च करें और अच्छे से एक्सप्लेन करें उसको। इसके अलावा थंबनेल, टेक चैनल का जो थंबनेल है वो काफी ज्यादा कमाल का होना चाहिए। आप बनाना सीखिए, दस दिन लगाइए, पंद्रह दिन लगाइए, एक महीना लगाइए, लेकिन आपका जो टेक चैनल का थंबनेल है वो काफी कमाल का होना चाहिए। अगर आप कोई गैजेट के बारे में बात कर रहे हैं, किसी डिवाइस के बारे में बात कर रहे हैं, तो वो एकदम है ना निखर के आनी चाहिए, एकदम अलग दिखनी चाहिए थंबनेल पे, क्योंकि यूजर मैंने बताया उसी को देखने आ रहा है, उसी के बारे में नॉलेज लेने आ रहा है वो आपसे। और टेक चैनल के अंदर एक और टिप है कि आप कोलैब भी कीजिए। कोलैब करने से टेक चैनल के जो सब्सक्राइबर है वो हिस्ट्री में ऐसे देखे गए कि बढ़ते हैं। लेकिन अब यहाँ पे देखिए दिक्कत ये आती है कि आपके मान लो दस हजार सब्सक्राइबर है या पांच हजार सब्सक्राइबर है और आप अप्रोच कर रहे हैं किसी एक लाख सब्सक्राइबर या पांच लाख सब्सक्राइबर वाले को, तो वो आपको रिप्लाई नहीं करेगा या फिर आपको वो मना कर देगा कोलैब करने के लिए। तो आप क्या करें, अपने बराबर वाले देखिए, आपके पांच हजार सब्सक्राइबर है, किसी के सात हजार है, आप आपस में बराबर के लोगों में भी अगर कोलैब करेंगे तो धीरे धीरे आपके सब्सक्राइबर बेस बढ़ेगा और फिर आपका जब सब्सक्राइबर बेस बढ़ेगा तो जो आपके और सब्सक्राइबर बेस जिनके ज्यादा होंगे उनसे भी आप कोलैब कर पाएंगे। टेक चैनल में कोलैब आपको जरूर से जरूर करना चाहिए।
ये कुछ वो टिप्स है जो मैंने अपने एक्सपीरियंस से सीखी है। ये टिप अगर आप अपने टेक चैनल के अंदर अप्लाई करेंगे तो 2020 के अंदर भी आपका जो टेक चैनल है वो जरूर से जरूर ग्रो हो जाएगा और हाँ, इसमें कमाई काफी है। अगर ये वीडियो पसंद आया, वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए। चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल पे क्लिक करें। ऐसे कंटेंट मैं यहाँ पे बनाता रहता हूँ। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।